नमस्कार, मैं हूं Bishal Das और हमारे चैनल पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, दो मुस्लिम देश इजिप्ट और Jordan, जो कि Gaza Strip के साथ बॉर्डर शेयर करता है, ये दोनों देश फिलिस्तीनियन refugees को लेने से साफ इनकार कर दिया है। तो क्या है पूरा मामला, वो हम आज के वीडियो में डिस्कस करेंगे, तो वीडियो पे बने रहिए। According to Jordan king Abdullah, अगर सब फिलिस्तीनियन रिफ्यूजी माइग्रेट करके दूसरे देश चले जाते हैं तो फिलिस्तीन को आजाद देश बनाने का सपना कभी सच नहीं होगा। इजिप्ट के प्रेसिडेंट अल सीसी का कहना है कि इस मास एक्सोडस से टेररिस्ट को और ज्यादा फ्यूल मिल जाएगा, जिसके वजह से इजिप्ट के सिनाई पेनिनसुला रीजन, जिसमें काफी हमास के सपोर्टर्स हैं, वो इंस्टेबिलिटी क्रिएट कर सकते हैं फिलिस्तीनियन refugees के साथ मिलकर। 1948 अरब इजरायली वॉर के वजह से 7 लाख फिलिस्तीनियन रिफ्यूजी इजिप्ट और Jordan में माइग्रेट किया था। 1967 के अरब इजरायली वॉर में इसराइल ने जीत हासिल करके West Bank और Gaza Strip को कब्जा कर लिया था। तब वहां से 3 लाख फिलिस्तीनियन लोग भाग गए थे और इनमें से ज्यादातर लोग Jordan में माइग्रेट किया था। इस तरीके से करीब 6 million Palestinian refugee West Bank, Gaza, Lebanon, Syria, Jordan और कुछ Gulf Arab countries और कुछ वेस्टर्न देशों में रह रहे हैं, जिसके वजह से ये सब देश कई प्रॉब्लम्स फेस कर रहे हैं, जैसे कि टेररिस्ट एक्टिविटी, अनएम्प्लॉयमेंट एक्सेट्रा। 1948 के अरब इजरायली वॉर खत्म होने के बाद जो फिलिस्तीनियन रिफ्यूजी माइग्रेट करके इजिप्ट और Jordan में रह रहे थे, उनको अपने घर यानी फिलिस्तीन में आने से इसराइल ने साफ मना कर दिया था और कहा था कि ये 1947 पीस डील का ही पार्ट है और ये लोग इसराइल के ज्यूस मेजोरिटी लोगों के लिए खतरा बन सकते हैं। पीस डील का मतलब है कि यूएन ने 1947 में फिलिस्तीन को दो हिस्से में डिवाइड कर दिया था, जिसमें 43.5% फिलिस्तीन मुस्लिम लोगों के लिए दिया गया और 56.5% ज्यूस इसराइल के लिए दिया गया था। इसलिए इजरायली गवर्नमेंट कह रहे थे कि अगर refugees फिलिस्तीन में आएंगे तो वो 43.5% से ज्यादा एरिया कैप्चर कर लेंगे, जो कि यूएन के खिलाफ था, और जेरूसलम को यूएन अपने अंडर रखेगा। अब इसराइल कह रहा है कि वो हमास को जड़ से खत्म करेगा, लेकिन उसके बाद Gaza Strip को कौन गवर्न करेगा ये क्लियर नहीं है। अगर कंप्लीट Gaza को इसराइल रीऑक्यूपाई करता है तब कॉन्फ्लिक्ट और ज्यादा बढ़ सकता है। इजरायली मिलिट्री का कहना है कि जो सिविलियन साउथ Gaza से नॉर्थ Gaza गए हैं वॉर के लिए, वो लोग वॉर खत्म होने के बाद फिर अपने घर में बिल्कुल आ सकेंगे। लेकिन इजिप्ट के प्रेसिडेंट इसराइल पे भरोसा नहीं करते और उनको यही टेंशन है कि ये लोग इजिप्ट ना पहुंच जाए, और वैसे भी इजिप्ट में इकोनॉमिक क्राइसिस चल रहा है। इजिप्ट ने इसराइल के ऊपर प्रेशर देके कहा था कि वो ह्यूमैनिटेरियन एड Gaza में देना चाहता है और इसराइल ने भी मंजूरी दिया है, लेकिन कब से स्टार्ट होगा वो इसराइल ने क्लियर नहीं किया। इन दोनों देशों में कंफ्यूजन हद से ज्यादा है। According to UN, Egypt 9 million refugees और माइग्रेंट्स से डील कर रहा है अपने देश में, और उनमें से 3 लाख रिफ्यूजी इसी साल सूडान से आए थे। अरब कंट्रीज और ज्यादातर फिलिस्तीन के लोग यही सोच रहे हैं कि इसराइल इसे एक अपॉर्चुनिटी की तरह लेके लोगों को वहां से दूसरे देशों में माइग्रेट करके फिलिस्तीन के डिमांड को खत्म कर देगा। ये इसराइल और फिलिस्तीन के इशू को अगर दोनों पार्टी म्यूचुअली सॉल्व कर लेते तो ये इतना बड़ा कॉन्फ्लिक्ट ना बनता।
2007 में जब हमास Gaza के इलेक्शन में जीत हासिल किया था, तब टेररिस्ट एक्टिविटी को कम करने के लिए इसराइल ने Gaza को ब्लॉकेड लगा के रखा था और इस ब्लॉकेड को इजिप्ट ने भी सपोर्ट किया था, क्योंकि हमास इजिप्ट के कुछ टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन से मिलकर इजिप्ट को इंस्टेबल करना चाहता है। और इजिप्ट और Gaza के बीच जो टनल्स है उनको भी डिस्ट्रॉय किया गया था, क्योंकि इजिप्ट अपने इकोनॉमिक क्राइसिस के दौरान टेररिस्ट के ऊपर पैसा खर्चा नहीं करना चाहता। फर्दर उन्होंने ये कह के वार्न किया है कि अगर सिचुएशन ठीक नहीं होता तो वो 1979 में इसराइल के साथ जो पीस डील साइन किया था वो तोड़ देंगे। ओके, तो यही तक था आज का वीडियो। Thanks for watching.